तो एपिसोड फाइव के स्टार्टिंग में हमें म्यू के ब्रदर को दिखाया जाता है, जो कि म्यू पे अटैक कर दिया होता है, जिसे देखकर आज ही उसे मारने चला जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो उस पर अटैक कर पाता, वहाँ पर एक और डिस्ट्रॉयर आके उसके माइंड को कंट्रोल करके उसे एक इल्यूजन में भेज देता है, जहाँ पर उसे अलग ही दुनिया दिखाई देती है और वहाँ पर उसकी मदर उसे आकर पीछे से गले लगा लेती है। अब ये उसके लिए एक अच्छे से सपने जैसा होता है, लेकिन तभी उसका यह अच्छा सपना एक बुरे सपने में तब्दील हो जाता है और वहाँ पे चारों तरफ अंधेरा ही हो चुका होता है और वहीं पे हमें रियल लाइफ में सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे आजी की आंखें पूरी तरीके से सफ़ेद हो चुकी होती है, जैसे कि वो किसी पोजीशन में आ चुका है। जिसके बाद हमें हाना के ग्रैंडफादर और डिस्ट्रॉय के बीच के फाइट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर हाना के ग्रैंडफादर बड़ी आसानी से उस डिस्ट्रॉय को पीट रहे होते हैं और उसे बड़ी आसानी से उस पर भारी पड़ रहे होते हैं। जिसके बाद वो उस डिस्ट्रॉय से कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम्हारा बॉस भी यहाँ पर मौजूद है, अगर वो यहाँ पे नहीं आया तो तुम जरूर मारे जाओगे। जिसके बाद हमें हाना का सीन दिखाया जाता है, जो कि उस लेडी डिस्ट्रॉय से फाइट करने के लिए अपने बिग ट्री को बुला लेती है ताकि वो उसे हरा सके। लेकिन दिखाया जाता है कि ग्रीन बॉल के पीछे वहाँ पे एक और डिस्ट्रॉय मौजूद होता है, जो कि उसकी ग्रीन बॉल पे अटैक करके उसको बहुत ही ज़्यादा जख्मी कर देता है, जिसके कारण हाना भी बहुत ज़्यादा इंजर्ड हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे स्पीड और समनन में आपस में कनेक्शन होता है। और इसी का मौका देखकर वहाँ पे हाना के शैडो से एक और डिस्ट्रॉय आके हाना के गले को ही काट देती है, जिसके कारण वो मरने लगती है, जिसे देखकर हाना के ग्रैंडफादर को हाना की चिंता होने लगती है और उसी बीच फाइट को छोड़कर अपने पावर को यूज करके हाना को हील करने लगते हैं, जिसे देखकर बाकी के डिस्ट्रॉयर हाना के ग्रैंडफादर पर अटैक कर देते हैं, जिसके कारण उनके मुंह से खून भी निकलने लगता है। और साथ ही में म्यू का ब्रदर भी आके उसके पीछे से अटैक करता है, जिसके कारण उनके सीने से क्रो की पावर अटैक करके उन्हें बहुत ज़्यादा जख्मी कर देती है। और साथ में हमें उसे लेडी डिस्ट्रॉयर को दिखाया जाता है, जो कि आके उनके सर पे बंदूक तान कर उसके माथे को छलनी कर देती है, जिसके कारण हमें लगता है कि यहाँ पर वो मारे जा चुके हैं। और ऐसा लगता ही है क्योंकि उनके सर के आर पार भी गोली जा चुकी होती है। सबको लग रहा होता है कि वो उनको मारने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर उनको मरने से पहले अपने ग्रैंड डॉटर की याद आती है, जिसके कारण वो अपनी अंतिम बची कुची पावर का यूज़ करने लगते हैं, जो कि उनकी अपनी सोल पावर होती है, और वो उन सब पर अटैक करने लगते हैं। अपनी सोल पावर को यूज़ करने के कारण उनकी पावर बहुत ज़्यादा हो चुकी होती है। ये एक सेक्रीफाइसल पावर के ही जैसा होता है, जहाँ पे वो अपने सोल को और स्पीड को बर्न कर रहे होते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर उन सभी के डिस्ट्रॉयर का लीडर आ जाता है, जो कि आकर हाना के ग्रैंडफादर पर अटैक कर देता है। अब हाना के ग्रैंडफादर भी जब उस लीडर को देखते तो उन्हें भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो उस पर अटैक कर देते हैं। लेकिन, लेकिन इतने ज़्यादा जख्मी होने के कारण वो बंदा बड़ी आराम से उनके अटैक को रोक लेता है, जिसके बाद वो लीडर अपने ग्रिम रिपर के पावर को यूज करके हाना के ग्रैंडफादर के सोल को सक करने लगता है, जिसके कारण हाना के ग्रैंडफादर वहीं पे मार जाते हैं, क्योंकि उस लीडर ने उनके सोल को ही अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया होता है। और बचे होते हैं तो सिर्फ वहाँ पे आजी, डोरा, ग्रीन बॉल और म्यू, जहाँ पर वो उन सबको वहीं पे ऐसे ही जिंदा छोड़कर चले जाते हैं और कहते हैं कि ये लोग बाद में हमारे काम आएंगे। और फिर हमें सीन चेंज करते हुए देर बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर सभी आजी के घर पे आ चुके थे और न्यूज़ में भी हाना के ग्रैंडफादर के मैंशन की तबाह होने की न्यूज़ आ रही होती है और वहीं पे ग्रीन बॉल हाना की केयर कर रही होती है क्योंकि वो अभी भी बेहोश ही होती है। और यहाँ पर तो डोरा का अलग ही नाटक चल रहा होता है कि अगर वो थोड़ी देर और रुक जाते तो वो उनको मार ही देती। अब यहाँ पे आजी अपने डिटेक्टिव माइंड को यूज़ करके उन सारे डिस्ट्रॉयर के बारे में खबर निकालने लगता है, जहाँ पर उसे इंटरनेट पर एक वीडियो दिखती है जिसमें कि हाना के ग्रैंडफादर और उसी डिस्ट्रॉयर की फाइट डाली हुई होती है, जो कि असल में एक सैटेलाइट कैमरा से ली गई होती है। और वो डिसाइड करता है कि जिसने भी इस वीडियो को डाला है वो उसके पास जाएगा ताकि वो उन सारे डिस्ट्रॉयर्स के बारे में और भी जानकारी निकाल सके। अब पता चलता है कि वो असल में एक लेडी होती है और वो कल ही एक जगह अपने नोवेल को बेचने के लिए अपनी स्टॉल को खड़ा करने वाली थी, जिसके बाद वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग अगले ही सुबह उसको ढूंढने के लिए निकल जाएंगे। अब सुबह का सीन दिखाया जाता है और वो लोग उसको ढूंढने के लिए निकल जाते हैं, जिसके बाद हमें सीन चेंज कर बुलेट ट्रेन का सीन दिखाया जाता है, जहां पर अनाउंसमेंट होता है कि ये ट्रेन इस प्लेटफॉर्म पर नहीं रुकने वाली, जिसे जानकर वही लेडी जिसके बारे में आजी ने बात किया होता है वो अपने हैकिंग टूल से उसके पूरे के पूरे जगह को ही कंट्रोल करने लगती है और वो उसी ट्रेन को वहीं पर स्टॉप करवा देती है, जिसके बाद वो हैक करके उसके गेट को ओपन भी करती है और दिखाया जाता है कि उसका हैकिंग डिवाइस बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है, वो एस्केलेटर यहाँ तक कि वेंडिंग मशीन तक को कंट्रोल कर पा रही होती है, जिसके बाद वो अपने उसी जगह आ जाती है जहाँ पर वो अपने स्टोर को ओपन करने वाली थी। जिसके बाद हमें आजी और म्यू और डोरा का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर वो उसी लेडी के पास जाने की प्लानिंग करने लगते हैं और कहते हैं कि हमें संभल कर रहना चाहिए क्योंकि वो बहुत ही स्ट्रांग हो सकती है। जिसके बाद वो अपने मिशन को स्टार्ट कर देते हैं। जिसके बाद हमें उसी लेडी को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पे निराश बैठी हुई थी क्योंकि अभी तक उसकी एक सिंगल कॉपी तक नहीं बिकी होती है, जहाँ पर तभी आज ही उसके आकर सारे कॉपीज को खरीद लेता है, जिसे जानकर वो लेडी बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। अब यहाँ पर आजी ने अपने आइडेंटिटी को छुपा कर आया होता है, लेकिन वो लेडी उसको जानती होती है और उसका नाम लेते हुए कहती है तो तुम यहाँ पे मेरे फर्स्ट कस्टमर बन गए हो आज ही, तो बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो ये जानकर आज ही पूरी तरीके से शौक हो जाता है कि आखिरकार वो लेडी उसको कैसे जानती है, जिसको देखकर वो लेडी कहती है मैं तुम्हें ही नहीं बल्कि यहाँ पे डोरा और म्यू को भी जानती हूँ जो कि तुम सब यहाँ पे छुपे हुए वो उन सबको बाहर निकलने को कहती है, जिसके बाद वो सभी उन सब के सामने आ जाते हैं और वो उन सबसे कहते हैं कि मैंने तुम सब पर बहुत पहले से ही नज़र बनाई हुई थी। जिसके बाद वो अपना नाम बताते हुए कहती है मेरा नाम स्टैन है और वो अपनी तारीफ़ें करने लगती है, अपनी बड़ी बड़ी तारीफ़ों की पुल बांधने लगती है कि कैसे वो इस पूरे दुनिया को कंट्रोल कर सकती है। इस डिजिटल में वो जानती है कि न्यूक्लियर का कोड क्या है, वो चाहे तो बड़ी आसानी से यहाँ फाइट करवा सकती है, जहाँ पे वो और भी ऐसी ही ऐसी चीज़ें बताने लगती हैं। और वो उन्हें ये भी बताती है कि हाना के ग्रैंडफादर पर जो अटैक हुआ था वहाँ पाँच नहीं बल्कि सात डिस्ट्रॉयर मौजूद थे। और वो अपने फ़ोन के फीचर्स के बारे में बताने लगते हैं कि कैसे ये यहाँ के 300 मीटर के रेडियस के अंदर में आने वाले जितने भी खतरे हैं उन सबको भाप सकती है, हर एक चीज़ को, यहाँ तक कि हर एक परिंदा, हर एक मक्खी के बारे में भी जान सकते हैं। लेकिन तभी उन पे अटैक हो जाता है और स्टैन को पता चलता है कि ये असल में एक ए ग्रेड का अटैक है, मतलब ये बहुत ही पावरफुल ग्रुप में उन पे अटैक किया जा रहा है। जिसे सुनकर आज ही स्टैन से पूछने लगता है कि आखिरकार हमें क्या करना चाहिए। तो स्टैन बड़ी स्टाइल में कहती है कि सोच क्या रहे हो, भागो यहाँ से। जिसके बाद वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं, जिसे देखकर आज ही उससे पूछता कि आखिरकार ये लोग तुम्हारे पीछे क्यों पड़े हुए हैं। तो स्टैन कहती है कि मुझे क्या पता, मैंने बड़े बड़े लोगों से यहाँ पंगा ले रखा है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि उन्हें मारने के लिए रॉबर्ट्स भी आने लगते हैं, जिसको देखकर वो सबको जंप करने को बोलती है। और दिखाया जाता है कि जैसे वो उस ब्रिज से जंप करते हैं वो डायरेक्टली एक सुपर कार में लैंड करते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ पे ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिर वो लोग उससे बचकर कैसे निकलेंगे। तब तक के लिए बाय।